नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लोग प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं RRB NTPC और ग्रुप डी का सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट, जो कि प्रैक्टिस सेट नंबर 11 होगा। इससे पहले दोस्तों हम लोग 10 प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों इसमें हम लोग 40 क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए हैं यह आपको Sk Jha sir के बुक से लेकर आए हुए हैं, जिसमें आपको करंट अफेयर, साइंस और जीके जीएस का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दिया हुआ है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। और दोस्तों अगर आपको इसका PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप लोग जा करके वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, कह रहा है कि राजा भोज किस वंश से जुड़े थे। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि परमार वंश से जुड़े थे। राजा भोज जो थे वह परमार वंश का सबसे महानतम शासक थे, जो साहित्य प्रेमी थे। और इनकी मृत्यु पर कहा गया कि आज माँ सरस्वती अवलंब रहित हो गई है। और इन्होंने 1000 से 1053 तक शासन किए, जो कई साहित्य की रचना किए, जिसमें सरस्वती कंठाभरण, कित कल्पतरु, समार रांगन सूत्रधार प्रमुख है। और परमार वंश का संस्थापक राजा सियक या उपेंद्र को माना जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में आपको कह रहा है कि श्रीलंका तब सिलोन को किस वर्ष डोमिनियन ऑफ सिलोन के रूप में स्वतंत्रता प्रदान की गई थी। 2 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1948। श्रीलंका को पूर्व में डोमिनियन ऑफ सिलोन कहा जाता था और 1972 में इसका नाम सिलोन की जगह लंका और 1978 में श्रीलंका कर दिया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में कह रहा है कि भारत एक गणतंत्र है और गणतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो 3 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राज्य का प्रमुख उसके लोगों द्वारा परोक्ष रूप से चुना जाता है। यानी कि गणतंत्र उस राष्ट्र को कहा जाता है जहां का राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होता है या राष्ट्राध्यक्ष का कार्यकाल निर्धारित हो। गणतंत्र सरकार का वह रूप है जिसमें देश को सार्वजनिक मामला माना जाता है, न कि शासकों का निजी संस्था या संपत्ति। वर्तमान समय में 159 राष्ट्र अपने आधिकारिक नाम में गणतंत्र का प्रयोग करता है और भारत एक गणतंत्र है क्योंकि यहाँ का राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपति निर्वाचित होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 4 में आपको कह रहा है कि भारत में लेफ्टिनेंट गवर्नर निम्न में से किससे संबंधित है। 4 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश के नाम मात्र के प्रमुख के रूप में कार्य करते हैं, यानी कि 4 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। केंद्र शासित प्रदेश का प्रधान को राष्ट्रपति अनुच्छेद 139 के आधार पर नियुक्त करते हैं, जो राष्ट्रपति का प्रसाद प्रयत्न अपने पद पर बना रहता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में आपको कह रहा है कि पृथ्वी द्वारा अवरुद्ध सूर्य की लगभग डैश है। 5 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1.8 गुने 10 के पावर 11 यानी कि मेगावाट। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6 में आपको कह रहा है कि एक प्राकृतिक क्षेत्र में निम्न में से किसकी समानता होती है। 6 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जलवायु तथा प्राकृतिक वनस्पति। एक प्राकृतिक क्षेत्र में जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति में समानता पाई जाती है और एक प्राकृतिक क्षेत्र के अंतर्गत विभिन्न प्राकृतिक तत्वों की समागतता पाई जाती है और इसकी सीमा के अंतर्गत उच्चावच संरचना, जलवायु, मृदा तथा प्राकृतिक वनस्पति एवं जीव जंतु में एकरूपता पाई जाती है। नेक्स्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 7 में आपको कह रहा है कि रामगंगा नदी किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है। 7 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Jim Corbett. Jim Corbett National Park से बहने वाली रामगंगा नदी हिमालय की नदी है और यह जो बारहमासी नदी की श्रेणी में आती है और रामगंगा नदी में घड़ियाल, मगरमच्छ, कछुआ भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8 में आपको कह रहा है कि अलमाटी बांध जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है। 8 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये आपको कृष्णा नदी पर है। अलमाटी बांध को लाल बहादुर शास्त्री बांध भी कहा जाता है, जो कर्नाटक में कृष्णा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है कि शुष्क पर्णपाती जंगल गिर डैश में है। 9 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको गुजरात में है। शुष्क पर्णपाती जंगल गिर गुजरात में है, जो वन बसंत ऋतु के पूर्व अपना पत्ता गिरा देता है, जो पर्णपाती या पतझड़ वन कहा जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 10 में कह रहा है कि भारत में सबसे पुराना तेल क्षेत्र कौन से राज्य में स्थित है। 10 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको असम राज्य में स्थित है। भारत का सबसे पुराना तेल शोध कारखाना असम का डिगबोई में है, जो एशिया का भी सबसे पुराना तेल शोधक कारखाना है, जिसकी स्थापना 1901 में हुई। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11 में आपको कह रहा है कि निम्न में से कौन सा क्षेत्रफल के मामले में भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है? 11 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है वो भारत का केंद्र शासित प्रदेश में आपका सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है, यानी कि 11 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 12 में कह रहा है कि उस संस्था का चयन करें जो इस समय से संबंधित नहीं है। 12 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि भारतीय स्टेट बैंक। SBI एक सार्वजनिक क्षेत्र की अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक है और शेष तीनों मैनेजमेंट संस्थान हैं। और SBI का राष्ट्रीयकरण 1955 में हुआ और 1955 के पहले इसे इंपीरियल बैंक कहते थे, जिसकी स्थापना 1921 में हुई थी और भारत का सबसे बड़ा बैंक SBI है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 13 में आपको कह रहा है कि स्मार्ट सिटी अभियान के तहत निम्नलिखित में से कौन सी चीज़ स्मार्ट सिटी बनाने वाली चीज़ें नहीं दर्शाती। 13 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि किफ़ायती आवास, विशेष रूप से वरिष्ठ नागरिकों के लिए। स्मार्ट सिटी मिशन स्थानीय विकास को सक्षम बनाने और प्रौद्योगिकी की मदद से नागरिकों के लिए बेहतर परिणामों के माध्यम से जीवन की गुणवत्ता में सुधार करने तथा आर्थिक विकास को गति देने हेतु भारत सरकार द्वारा एक अभिनव और नई पहल है। और इसके तहत डिजिटल और सूचना प्रौद्योगिकी की श्रृंखला के साथ 24 घंटा बिजली की उपलब्धता, सुगम परिवहन, स्वास्थ्य और शिक्षा, हरित क्षेत्र विकास को प्राथमिकता दी जाती है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14 में कह रहा है कि मानव विकास सूचकांक को 1990 में डैश के द्वारा विकसित किया गया था। 14 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि महबूब खान के द्वारा। महबूब खान 1990 में महबूब खान के द्वारा आपको मानव विकास सूचकांक को आपको विकसित किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में आपको कह रहा है कि विश्व सीमा शुल्क संगठन यानी कि WCO के एशिया प्रशांत क्षेत्र का उपाध्यक्ष कौन सा देश बन गया है। 15 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि भारत। विश्व सीमा शुल्क के एशिया प्रशांत क्षेत्र का उपाध्यक्ष जुलाई 2018 में भारत बना है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में आपको कह रहा है कि SI प्रणाली में प्रतिबल की माप इकाई है। 16 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, यानी कि प्रतिबल जो है वह बल के विरुद्ध एकांक क्षेत्रफल में लगने वाले बल को प्रतिबल कहते हैं और प्रतिबल बराबर बल बटा क्षेत्रफल होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 17 में कह रहा है कि 12 kg की एक वस्तु की भूमि से एक निश्चित ऊंचाई पर रखा गया है, यदि वस्तु की स्थितिक ऊर्जा 600 जूल हो तो भूमि के संदर्भ में वस्तु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। दिया गया है यानी कि जी बराबर 10 मीटर प्रति जी बराबर 10 मीटर सेकंड के पावर -2 है, यानी कि 17 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 5 मीटर हो जाएगा। यानी कि स्थितिक ऊर्जा बराबर 600 हो जाएगा, द्रव्यमान 12 kg हो जाएगा और h निकालना है और g का मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड दिया हुआ है, यानी कि आपको PE बराबर आपको MGH हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में कह रहा है कि जहाज़ों की गति में वृद्धि डैश पर आधारित है। 18 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। जहाज़ों की गति में वृद्धि आर्किमिडीज का सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19 में आपको कह रहा है कि हिमीकरण यानी कि फ्रीजिंग तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं, ऐसा डैश के कारण होता है। 19 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एक्सपेंशन के कारण। हिमीकरण तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं क्योंकि पानी के जमने पर आयतन में प्रसार होने के कारण बर्फ का आयतन बढ़ जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 20 में आपको कह रहा है कि किस साल में ओले रोमर ने इतिहास में पहली बार प्रकाश की गति को मापा था। 20 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1976 में। ओले रोमर ने 1976, माफ कीजिएगा आपका 1676 में ओले रोमर ने 1676 ईस्वी में पहली बार प्रकाश की गति का पता लगाया जो लगभग 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकेंड होता है और निर्वात में प्रकाश का वेग 3 गुने 10 के पावर 8 मीटर प्रति सेकेंड होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 21 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युतीय ऊर्जा में परिवर्तित करता है। 21 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बैटरी। नेक्स्ट देख लेते हैं 22 में कह रहा है कि डाल्टन का सिद्धांत आधारित है। 22 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि रासायनिक संयोजन के नियम पर। डाल्टन का परमाणु सिद्धांत रासायनिक संयोजन के नियम पर आधारित है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23 में कह रहा है कि मैलिएबल डैश के गुण को दर्शाता है। 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि धातु के गुण को दर्शाता है मैलिएबल। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 24 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से किन कणों में सकारात्मक आवेश होता है। 24 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रोटॉन। प्रोटॉन एक धनात्मक आवेग युक्त कण है और प्रोटॉन पर आवेश प्लस में आपको 1.6 गुने 10 के पावर -19 होता है और प्रोटॉन को एनोड किरण भी कहते हैं।
नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 में कह रहा है कि हीमेटोलॉजी का अध्ययन डैश से संबंधित है। 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि रक्त से संबंधित है। हीमेटोलॉजी का अध्ययन रक्त से संबंधित है और हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26 में कह रहा है कि वनस्पति ऊतक का डैश परिपक्वता पर जीवित प्रोटोप्लाज्मा धारण नहीं करता। 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि दृढ़ ऊतक। वनस्पति ऊतक का दृढ़ ऊतक परिपक्वता पर जीवित प्रोटोप्लाज्मा धारण नहीं करता। नेक्स्ट देख लेते हैं 27 में कह रहा है कि किसे टैक्सोनॉमी का जनक कहा जाता है। 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लिनियस को। कार्ल लिनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता यानी कि फादर ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमी कहा जाता है। और 1753 ईस्वी में कार्ल लिनियस ने जीवों को द्विनाम पद्धति का सिद्धांत दिया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर यानी कि 27 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा 28 में कह रहा है कि बाइल का स्राव होता है। 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जिगर से। बाइल जो है यानी कि पित्तरस का स्राव लीवर यानी कि यकृत से होता है और यह बाइल को हम लोग आप पित्तरस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं यानी कि 28 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 में आपको कह रहा है कि यकृत डैश कार्य करता है यानी कि 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि यकृत जो है वह पाचन कार्य करता है। यकृत में आवश्यकता से अधिक शर्करा या कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहता है और शरीर को जरूरत पड़ने पर पुनः ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। और यकृत से स्रावित होने वाला पित्तरस भोजन के अम्लीय माध्यम को क्षारीय बनाता है। नेक्स्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 30 में आपको कह रहा है कि कंप्यूटर सिस्टम जिसे किसी भी भंडारण यंत्र की आवश्यकता नहीं होती। 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एनालॉग। एनालॉग कंप्यूटर को किसी भी प्रकार का भंडारण यंत्र की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 में कह रहा है कि एक स्रोत 0.4 सेकंड में 20 तरंग शिखर और तरंग गर्त उत्पन्न करता है तो तरंग की आवृत्ति ज्ञात करें। 31 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 50 हर्ट्ज। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 32 में कह रहा है कि हाल ही में किसे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन यानी कि IOC के नए अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला। 32 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि Shrikant Madhav Vaid. Indian Oil Corporation के नव अध्यक्ष श्रीकांत माधव वैद्य ने संजीव सिंह के स्थान पर अपना पदभार ग्रहण किया है। नेक्स्ट देख लेते हैं 33 में कह रहा है आपको कि अटल भूजल योजना का शुभारंभ कब किया गया। 33 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 25 दिसंबर 2019 को आपको अटल भूजल योजना का शुभारंभ किया गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 34 में कह रहा है कि आयुष्मान भारत योजना किस बीमा योजना से संबंधित है। 34 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि यह स्वास्थ्य कल्याण बीमा से संबंधित है। हाल ही में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ने 1 करोड़ से अधिक लोगों के उपचार का आंकड़ा प्राप्त कर लिया है और इस योजना के तहत लगभग 21,000 सरकारी तथा निजी अस्पतालों के माध्यम से 13,412 करोड़ रुपए की लागत से उपचार उपलब्ध करवाया जा रहा है। और वर्तमान में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं 35 में आपको कह रहा है कि मई 2020 में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा चार धाम परियोजना के तहत निर्माण किस सुरंग का उद्घाटन किया गया है। 35 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चंबा सुरंग का। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 36 में आपको कह रहा है कि हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को किस संस्था द्वारा हीरो टू एनिमल्स अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। 36 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पेटा इंडिया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 37 में आपको कह रहा है कि भारत के विश्वनाथन आनंद को हाल ही में किस कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। 37 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है विश्वनाथन आनंद को। नेक्स्ट देख लेते हैं 38 में आपको कह रहा है कि भारत के किस पूर्व न्यायाधीश को मार्च 2020 में राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया है। 38 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि रंजन गोगोई को। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 39 में कह रहा है कि रक्षा प्रदर्शनी 2020 का आयोजन कब किया गया। 39 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 5 फरवरी 2020 को किया गया और इसका आयोजन आपको उत्तर प्रदेश के लखनऊ में किया गया। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन आज का देख लेते हैं।
अंतिम क्वेश्चन आज का हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 40 में कह रहा है कि पद्म विभूषण प्राप्त करने वाले प्रथम महिला खिलाड़ी कौन बनी है। 40 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि MC Mary Kom. MC Mary Kom प्रथम पद्म विभूषण प्राप्त करने वाली महिला खिलाड़ी है और 6 बार मुक्केबाजी प्रतियोगिता में विश्व चैंपियन बनने वाली महिला खिलाड़ी MC Mary com को वर्ष 2020 में की गई घोषणा में पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह RRB, NTPC और आपको ग्रुप डी का प्रैक्टिस सेट नंबर आपको 11 था। इससे पहले दोस्तों हम 10 प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना न भूलें क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। अगर आपको इसका PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप लोग जाकर के वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।